हिलो फ्रेंट्स आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो में बेस्वेंट डवल 630 और बेस्वेंट डवल 660 के बारे में इस यह जो बेस्वेंट आप देख रहे हैं इसको एरिक्सन ने बनाया है इस बेस्वेंट के बारे में जरूर पूछेगा कि इस बेस्वेंट में कितने ऑप्टिकल पोर्ट होते हैं कितने लॉग इन पोर्ट होता है कितने इवन का पोर्ट होता है किस पोर्ट से हम लोग लॉग इन करते हैं और इसमें पावर हम लोग कितने देते हैं ठीक है और ये कौन-कौन सा टेकनोलोजी सपोर्ट करता है ये चीजे आपको इंटरिव्यू में जरूर पूछेगा तो चलिए इस वीडियो में आपको मैं इसके अलावे भी मैं आपको बहुत चीज बताऊंगा ये भी मैं बताऊंगा जो मैंने आपको बताया है कि ये पूछेगा इसके बारे में बताऊंगा और इसके अलावा भी मैं आपको इस वीडियो में बहुत चीज बताऊंगा आपको बेस्वेंट डवल सिस थी जिरो एंड बेस्वेंट डवल सिस टू जिरो के बारे में आप यहां पे जैसे देख सकते हैं LTE, WCM and GSM, Capacity and Mixed Mode Capability इसका जो है जो capability रहता है दो तरह कर रहता है एक single रहता है यह mixed रहता है single mode capability और mixed mode capability तो यह mixed mode capability में बोल रहा है यह जो बेस्वेंट है आपका 52, 6630 and 6620 यह आपका यह तीनों टेकनोलोजी आपका सपोर्ट करेगा और जो basement 6630 and 6620 इसका जो capabilities होता है यह equivalent to basement 5216 और 5212 के बराबर होता है लेकिन 5212 and 5216 यह 5G support नहीं करता है लेकिन इस technology के equivalent में होगा इस technology की यह similar में support करेगा आपका 5216 और 5212 सिर्फ इतना है different है 6630 and 6620 की यह 5G support करता है और यह 5216 and 5212 5G support नहीं करता है जहां तक मुझे मालूम है optimize for main remote configuration यहाँ पे कुछ configuration दिया हुआ है optimize इसको किया गया है जो आपका basement है 6630 and 6620 दोनों का जो structure है, beat है, weight है, height है इसलिए दोनों basement के बारे में एक ही बार में आपको बता रहा हूँ अलग-अलग से जानने की जुरुत नहीं है क्योंकि यह दोनों similar ही होता है 2630 and 2620 दोनों basement में 15 optical port रहता है आप यहाँ पे देख सकते है 12345 और यह 5 और यह 5 और 5 यह तीन पार्ट है तीन सलोट है, 123 मतलब 15 इसमें 15 optical port है तो आप समझ जाए कि आगर आपको interview में पूछा पूछता है कि 2630 and 2620 में कितने port होता है तापको बोलना है कि optical या CPRI का port 15 होता है ठीक है और इसमें जो SFP सपोर्ट करता है यह up to 10.1 gbps यहाँ तक मतलब इस range की up to इस range की SFP आपको सपोर्ट करेगा है यहाँ पे आप देख सकते है 2 optical 1 by 10 gbps SFP, SFP plus port and 2 electrical 1 gbps and rg45 ports इसमें जो है electrical SFP भी आप इसमें insert कर सकते हैं और rg45 के यहाँ पे पूट दिया हुआ है उसमें भी connect कर सकते हैं और इसमें भी आप rg45 का अगर आपको connectivity करना या कुछ करना है तो आप SFP लगा के insert कर सकते हैं ठीक है जिसको हमें लोग electrical recipe बोलते हैं एक्स्टर्नल alarm port रहता है इसमें यहां इसमें एक्स्टर्नल alarm port रहता है आपका यह basement में इसमें dual power supply देते हैं यहां पर आप देख सकते हैं dual power supply minus 48 volt DC देते हैं हम लोग DC voltage self-contained and environmental control and field replaceable fan unit मतलो यह इसका जो fan है इस पीछे में आप देख सकते हैं यह fan लगा हुआ है ठीक है अगर यह fan faulty गया तो आप इसको replace कर सकते हैं ठीक है और यह cooling करने के लिए काम में आता है hardware prepare for nr 5g and e-sipri यह hardware के जो है future देख के prepare किया गया है ताकि यह 5g को support कर सके जैसे मैंने आपको बताया कि यह 2g, 3g, 4g and 5g technology support करता है baseband 6630 will have 50W lower power consumption compare to the corresponding baseband main unit 6601 plus baseband 5216 plus baseband R50 configuration यह इस तरह के मतलब low power consumption होता है अगर हम compare करेंगे 66601 से या 5216 से या R503 से इसका जो configuration इसे यह less power लेता है baseband आपका 6630 ठीक है baseband 6630 और 20 has 15 safety port and dual power feeding जैसे मैंने आपको बताया कि यह इसमें 15 optical port होता है आपका 6630 और 2620 में ठीक है चलिए दूस्तों next next हमा आलो आते है इसमें क्या लिका होगा baseband configuration from 17.21 यह software है अगर हम यह software अपडेट करके configuration करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया कि single mode baseband होता है और mixed mode baseband होता है 2620 का single mode baseband में देखते हैं तो GSM, WCD में और LTE 2630 के भी देखते हैं single mode में तो GSM, WCD में LTE यह तीन technology support करता है अगर हम इसको baseband 2620 को mixed mode baseband में देखते हैं तो यह G plus W मतलब GSM और WCD में support करेगा लेकिन 2630 आपको support करेगा GSM plus WCD में GSM plus LTE WCD में plus LTE GSM plus WCD में plus LTE यह सब technology support करेगा तो दोस्तो अगर आपको और ही इहा पे अपको baseband 2620 back back connect 2630 के पुछता है तो आप यह example सकते हैं single mode baseband और mixed mode baseband के पारे तो दोस्तो यह रहा baseband 2620 backband 2630 के बारे में तो दोस्तो मैं हमेंशा बोलता हूँ आपको कि अगर मेरे चैनल पर आप न्यू आया है तो मेरे चैनल के सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए मैं इस से अच्छा वीडियो बनाऊंगा आपको और आपको अच्छा जानकारी इस चैनल से होगा तो दोस्तों आज के लिए इतना है, थैंक यू